सोयाबीन में कब बनेगी तेजी, जानिए पूरी रिपोर्ट, भाग एक। सोयाबीन में कब बनेगी तेजी, आइए आंकड़ों के साथ जानने की कोशिश करते हैं। गत वर्ष सोयाबीन की फसल के लिए अच्छा नहीं रहा। साल 2023 में शिकागो में सोयाबीन में 14.5 प्रतिशत और तेल में 21 प्रतिशत की गिरावट रही, जिसके कारण किसानों को हानि उठानी पड़ी। कुछ समय के लिए भारतीय बाजारों में सोयाबीन 5000 से ऊपर बिकने के बाद दोबारा 4700 से 4800 के स्तर पर आ गया है। इसकी प्रमुख वजह सोया तेल में ग्राहकी कम होना बताया जा रहा है। वहीं विदेशों में भी सोयाबीन की स्थिति अभी क्लियर नहीं हो पाई है। देश में एवं विदेशी बाजारों का साथ नहीं मिलने से सोयाबीन के भाव अधिक टूटने से मंडियों में आवक सूखने लगी है। देश भर में सोयाबीन की आवक घटकर दो दशमलव दो पाँच लाख बोरी की रह गई। मध्य प्रदेश पचासी हजार, महाराष्ट्र एक लाख, राजस्थान बीस हजार एवं अन्य बीस हजार बोरी की रही। किसानों के साथ साथ व्यापारियों की जिज्ञासा है कि सोयाबीन के भाव बढ़ेंगे या नहीं। सोयाबीन के भाव बढ़ेंगे या नहीं, इसके लिए देखिए हमारा अगला वीडियो सोयाबीन रिपोर्ट पार्ट दो। Bureau report, Market Times TV.